आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चावल के आटे का चीला, जिसे आप केचप, अचार या तो ग्रेवी वाली कोई भी सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हो और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। Hello gorgeous people, welcome to my channel, I am Payal Rathwa. चावल के आटे का चीला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है तीन कप जितना चावल का आटा और ग्राम में मेज़रमेंट करें तो ये 500 ग्राम जितना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन, अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और और पाँच हरी मिर्च की पेस्ट बना ली है। हरी मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच जितना जीरा, वन बाय फोर चम्मच जितना सौंफ। अगर आपके पास सौंफ है तो डालें, पर सौंफ से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार या तो एक चम्मच। थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। अब इन सारी चीज़ों को हम पहले मिक्स कर लेंगे अच्छे से, फिर इसका घोल बना लेंगे। पहले ऐसे मिक्स करने से सारे डाले हुए जो मसाले हैं वो अच्छे से आटे के साथ मिक्स हो जाएँगे और फिर आसानी रहती है घोल बनाने में। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो मैं यहाँ पर पहले एक कप पानी डालूँगी और हाँ, पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालें तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और गुठलियाँ भी नहीं पड़ेगी और साथ ही ज़्यादा पतला भी नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके तीन कप से थोड़ा ऊपर पानी डाला है मैंने यहाँ पर। डाला हुआ सारा पानी आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए फिर ही हम दूसरा पानी डालेंगे तो आटे में गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और बहुत ही जल्दी से बैटर तैयार हो जाएगा। चावल के आटे के चीले बनाने में ज़्यादा मसाले या सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें हरी मिर्च का टेस्ट ही बहुत ही अच्छा लगता है और इसे हम सब्जी के साथ सर्व करेंगे तो इसलिए इसमें एक्स्ट्रा ऊपर से कोई भी सब्जी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप स्पेशल ब्रेकफास्ट के लिए बना रहे हो तो आप इसमें वेजिटेबल्स डाल सकते हो, जैसे कि गाजर, कैप्सिकम, प्याज भी डाल सकते हो।
तो ये देखिए, बैटर हमारा तैयार हो चुका है। ऐसा बैटर चाहिए हमें। और तीन कप चावल के आटे में आ, मुझे यहाँ पर चार कप जितना पानी लगा है। तो ऐसा घोल बना लें। अब इसका हम चीला बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके एक पैन रखा है। पैन के गर्म होते ही इसे तेल से ग्रीस कर लें। और हाँ, ज़्यादा तेल यूज़ ना करें, थोड़ा सा ही तेल यूज़ करें। अब इसमें ऐसे करके दो चम्मच जितना बैटर डाल देंगे और इसे फैला देंगे ऐसे। बैटर डालने से पहले गैस की फ्लेम लो रखें, जिससे ये इजीली स्प्रेड हो सके। तो ये बैटर को मैंने फैला दिया है। अब एक मिनट के लिए इसे ऐसे ही रहने देंगे और एक मिनट के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा तेल से ब्रश कर लेंगे। और ब्रश करने के बाद जैसे ही हल्की ब्राउन लेयर आ जाए नीचे की साइड, तब इसे हम सावधानी से पलट लेंगे। और दूसरी साइड यानी कि नीचे की साइड पर हम डेढ़ से दो मिनट तक इसे पकने देंगे। तब तक गोल्डन ब्राउन कलर के डॉट आ जाएँगे। ये देखिए, ये पक चुका है। अब इसे हम पलट लेंगे और आप देख सकते हैं कि डॉट दिख रहे हैं हमें। अब आधे मिनट इसे नीचे की साइड पका लेंगे। और पकाते वक्त ध्यान रखें कि गैस की फ्लेम मीडियम रखें और बैटर को डालते वक्त गैस की फ्लेम लो रखें। तो ये अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसे सर्व कर लेंगे केचप के साथ। ये चिल्ला गरम-गरम ही बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बनाने का प्रोसेस है। सिर्फ हरी मिर्च की पेस्ट के साथ जीरा और नमक डाल दें और घोल बना लें। आप चाहें तो इसे आप सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हो। ग्रेवी वाली सब्जी के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है चीला, क्योंकि ये बहुत तीखा नहीं रहता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि रेसिपी आपको कैसी लगी।